है लो एवरिवन आज में लोग ब्यस्य और्गनी केमिस्ट्री के अंदर एल्कोहल यूनिट के अंदर पॉली हैटिक अल्कोहल से डिसकस करेंगे मोनोहहाटिक अल्कोहल आल्लिछ डिसकस कर दिया है आप लोग पेल लिस्टे पने जाकि उसकी वीडियो देख सकते हैं तो देखो पॉली हाटिक अलकोहल आपको पताईए नाम से पॉली का मतल़ क्या होता है मैं नी ठीक है हाटिक है तो ऐसे अलकोहल जिसमें एक से ज़्याद और ज क्या को बोलते हैं, एक से ज़्यादा अगर वहित है फोलिहाट्रीटरिक अल्कोछ बोलते हैं अकर फोलूफ होच होगे ए मतलस को इसको ज्थ From मैं मोन क्या बोलती है है, यस Все जल्कोछ अम करना पहले ओं ल seine है अलdade बेढ़़क में लिए और की जो chemical प्रोपरटीच उनको हम लोग डिसकस करेंगे तो डायर्पर्ट्रिक ऐलकोहल क्या होंगे इसमें दो वाज होंगे जैसे यह एक। यह एथिलिन गलायकोल है जनरल नीम ठीक है यह यह प्रोपाइललीन गलाइकॉल इसका जनरल नीम है. ट्राइमेथिलीन गलाइकॉल इसका जनरल हमें. तीन के तीन माँ आउलोग दे सकते हो कि दो-दो अच तो क्या बोलेगे? नियुक्त दिहें का लिए अपको धेहाएइञें हैं तो हम सो क्य बूलिए जिन बात है त्यां से करेंगे और इस सारट से करें तो वन्सक्राइब फर्वे, तो पर व बहुरुठ को रखी। रहा है ? अब देखो परपरेसिन में हम लोग पहले डिसकस करनी है, बैं हाइड्रोग्जलेशन अब हैँड्रोग्लेशन कब उसक almonds होता है? अगर हमको हाइड्रोग्लेशन आपको इस नेम से मतलब यह वाला कार्बन भी डवलन के साथ आँ यहां से डवल बॉंड रह टके यहां पर दोनी जगहए ओएच एक उच यहां पर आजाएगा एक वच यहां पर आजाएगा तो क्या बने कहां एथिलीन ग्रायकोल ठीक है टो फस्ट में और क्या होगी बैई हाइड्डरॉक nota तो second method क्या है by hydrolysis of ethylene di chloride या ethylene di bromide ठीक है हमने क्या लिए है पर ethylene di bromide लिया है इसके हमने hydrolysis sodium carbonate कर दिया तो क्या बनिया दो BR की जिका में क्या लग जाएगा OS लग जाएगा ठीक है 2NBR भार प्लस CO2 भार तो दूसरी method होगी तीसरी method क्या है method of preparation में by hydrolysis of ethylene oxide ethylene oxide क्या simple बात दो carbon to ethylene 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 oxide इसको हम लोग oxygen भी बोलते हैं यहाद रखता है ठीक है तो हमने इसका hydrolysis करना तो क्या होगा पता है से तो क्या होगा O के साथ H ले जाएगा ठीक है और इसके साथ क्या हो जाएगा CH2OH तो CH2OH CH2OH कोई साब भी बोंड आप ब्रेक कर सकते हो चाहिए यह यह वाला हो चाहिए यह वाला हो ठीक है अभी अब यह तो होगी हमको देखना है chemical property of ethylene glycol तो यहाद रगना है यह BSC chemistry के अंदर है आपके बाब paper होंगे तो यह question आपको बहुत बाहर repeated भी लेंगे सबसे पहले reaction with sodium अगर हम ethylene glycol के reaction एक sodium के साथ कराएंगे एक sodium के साथ तो क्या बनीगा monosodium glycolity यहाँ पर से क्या होता है पता है एक sodium को एक hydrogen replace करता है यहाँ से एक hydrogen भाहर निकला ठीक है और यहाँ पर क्या लगया यहाँ लगया यहाँ पर हो गया ठीक फिर दुबारा भी आपने कितना क्या है फिर भी sodium के साथ पर कितना temperature देखना 433 Kelvin तो यहाँ पर भी आगा जो एच बचाया वह भी replace हो जाएगा sodium के दवारा यहाँ पर क्या बहुत दूसरी रेक्षण है रेक्षण विद यह step में क्या होगा यह जो ओएच है ना ओएच दुन ओएच रिप्लेस हो जाएगे इनकी जिगह में CL CL लग जाएगे तो क्या बनेगा एथिलीन क्लुरोहाइडिन बन गया उसके बाद हमने क्या करना है फिर से बन गया दूसरी रेक्षण क्या होगी रेक्षण विद थर्ड रेक्षण है रेक्षण विद है यह बनता है फोस्फोरस एचिड यह नि फोस्फोरस एचिड बन जाता है ठीक है अब रेक्षण फिप्ट जो है तो रेक्षण विद कार्वोग्जलिक एचिड अगर हम कार्वोग्जलिक एचिड में जो लिया है हमने वो लिया है CS3COOH उल्टा लिखा हो है ठीक है आप लोग कैसे बिले सकते हैं इसको बहुत है यहां से क्या होगा यहां से निकलेगा और एक एस्ट निकलेगा ठीक है तो बहुत है उसके बाद क्या बनेगा CS2O तो ओ सी स्थ तरी उसके बार स्यस्टू और गलाइकॉल मोड़ज अगर हम एक सोडें पर शांत्र बनेगा मतलब एस्टर बनेगा ठीक है डूसरे सोडें के साथ दूसरे स्थ एस्टिक एसेट के साथ कराएंगे तो क्या बन जाएगा डाइस्टेट बन जाता है ठीक है रेक्षन हो है क्या रियक्षन विद् प्रियोडिक एसे इसका फॉर्मला याद रखो एसाई ओफोर होता है एंड लेट टेटरा एस्टेट बहुत इंपोटेंट रियक्षन इसको याद रखना है इसको स्वाट रिक के थुरू हम लोग सॉल्व करेंगे कि बनता कैसे क्या उन्साब बनता है ठीक है तो क्या देखो एथिलिंग गलाइकोल लिया इसकी रियक्षन हमने क्या करा दी प्रियोडिक एसेट के सांद करा दी और दूसरे स्टेप में हमने कराई है लेट टेस्ट रा एस्टेट के सांद तो जैसे ही हमने प्रियोडिक एसेट के सांद करा तो क्या बनें का पता है एक कि व्याद रखना में क्या बोला हूं कि अगर हम किसी बी मिलेक्टेंट की रियक्शन प्रियोडिक एसट किसमत कराइब तो यहां पर क्या होता है कार्बन का वे बॉन्ड होता है वो खलिवेज होता है अब ब्रेक कैसे होगा और कौन सा प्रोड़ी बने का हम लोगो स्वर्ट C2H और OOH जो बना है वहां से हमने S2O बहार निकाल देना है ठीक है, S2O बहार निकाल देना किया बनाद किया बनेगा simple बात है, H, C, O, H यह तो बनेगा फिर क्या बचाए है यहाँ पर S2O बहार निकल जाएगा, तो क्या बनेगा C2O बन जाएगा, ठीक है जैसे मैं अब को दिखा जीता हूँ उसको जैसे सब्सक्राइब हमारे पास यह है इसको मैंने ब्रेक किया तो यहाँ पर क्या है ओएच आ गया ठीक है यहाँ से एक कार्वन पर दो ओएच अनिस्टिबल होते है तो हैस्टो बहार निकाल दो क्या बनेगा CS2O CS2O को हम क्या ले सकते है HCOH ठीक है फॉर्मल डिहाइड है इसको मैंने ऐसे लिखा है तो सेम यहाँ पर भी दो यहाँ पर भी क्या हो जाएड़ा CS2OH यहाँ से भी S2O निकल जाएगा तो दो फॉर्मल डिहाड बन जाते है सेम अगर लेट, टेट्रा, एस्टेट के साथ भी हम रेकर्शन कराएगे तो फिर भी क्या होगा कार्बन, कार्बन बोन क्लिवेज होगा सेम इसी प्रोसेस के थुरू क्या होगा प्रोडट बन जाता है